Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Lincoln pharmaceuticals की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। और साथ में कंपनी की ओर से 1.8 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर के एक डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है, एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर। पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे, एक्स में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम है 149.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 157.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 116.3 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 127 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 119.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 99.3 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर जबकि एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर की भी एक्सपेंस इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 22.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 37.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 16.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है फिर 18.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 28 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 12.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 9.28 रुपीज़ का, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड रिजल्ट अगर देखा जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट में डाउन है, बट ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। और फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम में 614.9 करोड़ का, 23 में 532.7 करोड़ का इनकम में तो इंक्रीज है, लेकिन एक्सपेंसेस 492.7 करोड़ का और 23 में 432.3 करोड़ का एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 122 करोड़ का, 23 में 100.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। और नेट प्रॉफिट 93.3 करोड़ का, 23 में 72.8 करोड़ का इंक्रीज किया है। और ईपीएस की बात करें तो 46.58 रुपीज़ का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का देखा जाए तो फाइनेंशियल एंडेड में तो इंक्रीज है, लेकिन क्वार्टर एंड में गाइस क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट थोड़े से डाउन देखने को मिला है। वहीं अगर हम इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करें, इनकम है 149.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 157.4 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 116.4 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 127 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 119.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 99.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस बहुत ज़्यादा और एक्सपेंस हो रहा है इन्वेंट्रीज में 4.6 करोड़ का चार्ज किया है, जबकि पिछले क्वार्टर में 20 करोड़ का ऐड हुआ था इन्वेंट्री में। और इसी कारण से कंपनी का प्रॉफिट में एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हुआ। ईयर ऑन ईयर की भी एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 22.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 37.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 16.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट ना 18.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 28 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 12.5 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 9.28 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है।
तो ओवरऑल गाइस कंपनी का रिजल्ट एवरेज पेश किया है और कंपनी का रिजल्ट बारह दस में इसके रिजल्ट आया है, नून में बारह दस में बारह बज के दस मिनट में इसके रिजल्ट आया और six hundred twenty point four rupees पर ट्रेड करी और कंपनी का शेयर थ्री पॉइंट थ्री परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिला है। लेकिन गाइस रिजल्ट आते ही जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो प्रॉफिट और इनकम में डाउन हुआ, तो गाइस रिजल्ट आते ही कंपनी के शेयर में बहुत बुरी तरह से गिरावट आई, बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। लेकिन अब यहाँ से वापस रिकवर करने की कोशिश करिए। अब वन वीक में अगर देखा जाए तो ट्वेल्व परसेंट का प्रॉफिट है, सिक्स मंथ वन मंथ में सिक्स परसेंट का प्रॉफिट है और सिक्स सिक्स मंथ में थ्री पॉइंट नाइन परसेंट की प्रॉफिट है। तो गाइस कंपनी जो है ऑलरेडी अभी अगर देखा जाए तो आ, कंपनी का शेयर अभी एक बहुत बड़ा सपोर्ट लिया था, लेकिन अब यहाँ से बाउंस बैक किया है। तो अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं और अगर आप इसमें गाइस होल्ड करना चाहते हैं तो आप इसको होल्ड भी कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।